देखते देखते आ गया है सितंबर और चार महीने में साल हो जाएगा खत्म। लेकिन अगर आप अपने सरकारी नौकरी के सिलेक्शन का सपना पूरा करना चाहते हैं तो 12 से 14 सितंबर आ गया है सितंबर स्कॉलर सेल। करिए सुपरसोनिक तैयारी, जहां आपको मिलेगा up to 90% off and 33% की extra validity on all super coaching. तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
हेलो जी, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back once again to Testbook super coaching. मेरा नाम है विधु वीरेश्वर शर्मा और RBI Assistant 2023 का फाइनली नोटिफिकेशन आ चुका है। तो प्रीवियस ईयर के cut off के जो ट्रेंड्स हैं उनका एनालिसिस करना बहुत ही जरूरी है ताकि हमारे दिमाग में एक पिक्चर क्लियर हो जाए कि एग्जाम की डिफिकल्टी लेवल कैसी रहती है और उसी हिसाब से फिर हम तैयारी शुरू कर पाए। ओके, सो स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले हम बात करेंगे 2022 के cut off की, क्योंकि इससे पहले जो हमारा एग्जाम होता 2022 में हुआ था। तो अगर देखा जाए, पहले हम बात करेंगे प्रीलिम्स के cut off की। सो आपके पास कैटेगरी वाइज और zone wise cut off screen पर अवेलेबल है। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखने वाली क्या है भाई, मैक्सिमम cut off कितना गया था। तो ऑब्वियसली अनरिजर्व कैटेगरी में अगर देखा जाए तो यहां पर हमें 90.75 देखने को मिल रहा है, है ना। तो आपका मैक्सिमम cut off कितना गया है भाई, 90.75। तो मतलब 90 नंबर cut off है, इसका मतलब एग्जाम जो होगा काफी इजी होगा, है ना। बिल्कुल देखो 90 नंबर मतलब सिर्फ 10 क्वेश्चन आप छोड़ सकते हो और 90.75 मतलब आप 2 या 3 गलत कर सकते हो बस, है ना। तो यहां से देखो क्या है भाई, अल्टीमेटली मैक्सिमम क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होंगे, है ना। और अगर मिनिमम की बात करें तो मिनिमम मुझे दिख रहा है 57, जो कि तिरुवनंतपुरम में था, वो भी एसटी कैटेगरी के लिए। तो हम तो मैक्सिमम को ही टारगेट करेंगे। तो 2022 में आपका 90.75 था। आगे चेक करते हैं, अगर हम 2022 के प्रीलिम्स के सेक्शनल cut off की बात करें तो यहाँ पर आपका इंग्लिश का था 11, मैथ्स का था 12 और रीजनिंग का था अगेन 12। तो अल्टीमेटली सेक्शनल cut off भी काफी हाई था। तो मस्त समझ में आ जानी चाहिए कि पेपर का जो लेवल रहता है RBI Assistant का, वो कहीं ना कहीं लेवल काफी इजी रहता है। ओके, अब अगर बात की जाए आगे, नेक्स्ट हम बात करते हैं 2022 का जो मेंस था उसका cut off कितना गया था। तो मेंस में अगेन अगर हम मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम हमारे पास था 128, है ना। और मिनिमम अगर मैं देखना चाहूं तो 87.5 मुझे कुछ यहां पर दिख रहा है जो कि पटना में है, है ना, या 80.5 भुवनेश्वर में, ये मिनिमम है। तो मैक्सिमम 128 अगेन ये नंबर भी काफी गेटेबल है। और उसके बाद अगर बात करें हम 2020 की, क्योंकि 22 के पहले कब हुआ था, 2020 में हुआ था। सो 2020 में तो यार मैक्सिमम cut off देखो 96.25, 96, 96 नंबर cut off. तो कहीं ना कहीं बात क्लियर हो रही होगी, 96 cut off मतलब सिर्फ चार क्वेश्चन छोड़ सकते हो, मतलब कोई चांस ही नहीं है कि आप इससे ज्यादा क्वेश्चन छोड़ पाओ। 96 का cut off है भाई, 100 में से आपको सिर्फ चार सवाल छोड़ने हैं, या फिर अगर आपने 97 कर दिए हैं तो आप एक गलत कर सकते हो, 96.75 आपका स्कोर बनेगा फिर, है ना। तो कहीं ना कहीं कैलकुलेशन और ट्रेंड्स को देखकर एक चीज समझ में आ रही है कि आरबीआई असिस्टेंट का जो पेपर हमेशा से आया है वो बहुत ही इजी लेवल का आया है। तो यहाँ पर आपकी जो स्पीड है वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले करने वाली है आपके सिलेक्शन में, है ना। क्योंकि प्रीलिम्स में 50-60 नंबर वाली बात हो ही नहीं रही, नंबर की बात हो रही है 80 प्लस। यहाँ तो देखो 90 प्लस, यहाँ अगर आप जनरल में सारे के सारे cut off देखो, एक भी वैल्यू 90 के नीचे है ही नहीं, है ना। सारी की सारी वैल्यूज यहाँ पर 90 से ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं काफी आसान पेपर होगा। मेंस की बात करें, अगेन वही मैक्सिमम हमारा कहीं ना कहीं 126 निकल के आ रहा है, है ना। अब 2017 के अगर cut off की बात करें, क्योंकि 20 से पहले 17 में हुआ था, तो वहां पर मुझे मैक्सिमम देखने को मिल रहा है 86.50। अगेन वही हमारी रेंज हो गई 85 प्लस, है ना, 85 प्लस की हमारी रेंज हो गई। यहां पर अगर मेंस का cut off देखें तो अगेन 120 मेरे को देखने को मिल रहा है यहाँ पर, है ना। और अगर बात करें 2016 की, जब 2016 में हुआ था हमारा एग्जाम, तो जनरल का अगर हम मैक्सिमम नंबर देखना चाहें तो 81.50 है ना, 81.50। मतलब कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो अभी तक जो हमारे पेपर हुए हैं, अभी तक जो हमारे एग्जाम हुए, वहां पर cut off आपका कैसे वेरी किया है। cut off आपका जो वेरी किया है वो 80 से 96 के बीच वेरी किया है, है ना। अब बात की जाए कि अब जो हमारा एग्जाम होने वाला है 2023 में, जो दिसंबर में आपका एग्जाम होने वाला है, दिसंबर में तो मेंस होगा कुछ, अभी आपका एग्जाम होने वाला है, वहां पर cut off कितना रह सकता है। तो अगर हम बात करें, अगर सेम ही लेवल आया, अगर जो लेवल अभी तक आता आ रहा है पेपर का वही अगर लेवल आया, तो हम मान सकते हैं कि भाई 85 से 95 के बीच cut off रह सकता है, है ना। अब इतनी बड़ी रेंज लेने का कारण क्या है, क्योंकि आपके पास देखिए कैटेगरी वाइज और जोन वाइज अलग अलग cut off है, तो 85 से 95 के बीच कहीं ना कहीं आपका cut off वेरी कर सकता है। अगर पेपर हल्का सा भी मॉडरेट हुआ, मॉडरेट मतलब या तो अगर आईबीपीएस के लेवल का कर दिया, कोई भी लेवल कर दिया, तो ये cut off आपका 75 से 85 हो सकता है।
बट मैक्सिमम चांसेस किसके हैं भाई? 85 से 95 के बीच आपका मेजोरिटी cut off वेरी करेगा। अगर एग्जाम बहुत ही आसान आ गया तो आप 96, 97 तक भी cut off देख चुके हैं। ओके, तो इस चीज को दिमाग में फिट करके हमें तैयारी करनी है कि पेपर काफी आसान आएगा। हमें बस क्या करना है भाई, क्वेश्चंस को जल्दी कैसे सॉल्व कर पाए उन सभी मेथड्स को सीखना और अगेन स्पीड में सारे के सारे पेपर को हमें कंप्लीट करना है। क्योंकि 2020-22 में कुछ स्टूडेंट से मेरी बात होती कि सर हम सेक्शन खत्म कर ले रहे थे फिर भी हमारे पास टाइम बच रहा था। तो ऐसे स्टूडेंट्स का आपके साथ मुकाबला होगा। ओके, तो अगर आप तैयारी को बहुत ही बेहतर तरीके से शुरू करना चाहते हैं तो आप टेस्टबुक सितंबर स्कॉलर सेल का लाभ उठा सकते हैं, जहां पर आपको सभी सुपर कोचिंग प्रोडक्ट्स पर 90% तक का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप कोड यूज करेंगे VIDHU V I D H U तो आप इन सभी डिस्काउंट्स का लाभ उठा सकते हैं। कंप्लीट बैंक एग्जाम का सब्सक्रिप्शन आपको सिर्फ नाइन फोर्टी थ्री रुपीज में मिल जाएगा और एक्स्ट्रा वैलिडिटी के साथ आप टोल कुल 8 महीने के लिए इस सब्सक्रिप्शन का लाभ उठा सकते हो। तो 8 महीने तो बहुत ज्यादा टाइम है भाई, आपके सारे के सारे बैंकिंग एग्जाम इसी में कवर हो जाएंगे। और अगर आप इंडिविजुअल एग्जाम के सब्सक्रिप्शन भी लेना चाहते हैं तब भी आप कोड यूज कर सकते हैं VIDHU V I D H U, वहां से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। ओके, साथ के साथ अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो रीजनिंग वाले भैया या विधु शर्मा सर टेस्टबुक, इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल्स को आप ज्वाइन करके मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और कोई भी आपके मन में सवाल हो तो आप वहां पर पूछ सकते हैं। Okay, so with that said, thank you everyone for joining in this session. जितने भी लोग सेशन में कनेक्टेड थे, सेशन को लाइक जरूर करना, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना, Testbook super coaching banking channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में आप पूछ सकते हैं अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो। Okay, so with that said, thank you everyone for joining in this session. मिलते हैं एक और नए सेशन में Testbook super coaching banking channel पर। तब तक के लिए bye bye and take care everyone.